नमस्कार विद्यार्थियों, Apex Agri Classes के online प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत स्वागत है। और सभी विद्यार्थियों को बहुत बड़ी खुशखबरी है कि agriculture के अंदर आ चुकी है एक बहुत ही बढ़िया वैकेंसी जिसका बहुत ही टाइम से इंतज़ार था, है ना। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि वैकेंसी आई है। तो चलिए बात करते हैं वैकेंसी के लिए, जिसमें किसकी पोस्ट आई है, एओ की पोस्ट आई है, agriculture ऑफिसर की पोस्ट आई है। साथियों, जैसा कि आप नोटिफिकेशन में देख चुके हैं, राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा ये नोटिफिकेशन जारी करा है 28 फरवरी 2024 को, जिसके अंदर क्या बताया गया है कि इसके अंदर कृषि अधिकारी, किसकी बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर, कृषि अधिकारी की बात कर रहा हूं। तो कृषि अधिकारी के जो पोस्ट हैं, agriculture ऑफिसर के जो पोस्ट हैं, उसके आ चुकी है 25 पोस्टें। ये सर ये बड़ी वैकेंसी है 25, अरे बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार था इस वैकेंसी का, लंबे समय से इंतज़ार था। और ये जो वैकेंसी है ये मास्टर डिग्री है ना, एमएससी agriculture वालों के लिए है। किसके लिए है? एमएससी agriculture वालों के लिए है। बीएससी के लिए होती तो ज़्यादा आती, और बीएससी बेस्ड पर जो कौन सा एग्जाम होता है, डबल ए होता है, असिस्टेंट agriculture ऑफिसर होता है। ये कौन सी है? Agriculture ऑफिसर है, उससे बड़ी पोस्ट है। एमएससी वाले इसको पेपर को देंगे। कितनी टोटल वैकेंसी है? 25 है। कितनी है सर? 25 है। सर इसके बारे में और बताइए, जो एमएससी कर चुके हैं वो इसके लिए एलिजिबल है, और कौन एलिजिबल है इसके अंदर? जिन्होंने क्या करी है, एमएससी करी है agriculture से और agriculture से रिलेटेड सब्जेक्ट से, है ना। और बात करते हैं इसके अंदर कैसा क्या आएगा, पैटर्न पेपर कैसा रहेगा। तो पेपर पैटर्न क्या रहेगा, जनरल नॉलेज के जो राजस्थान है, राजस्थान जीके की है, उसके कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, 40 क्वेश्चन आने वाले हैं। और इसके अंदर आपका जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट है agriculture से रिलेटेड 110 क्वेश्चन आने वाले हैं। और इन दोनों को मिलाकर टोटल कितने क्वेश्चन आएंगे, 150 क्वेश्चन आएंगे। और एक नंबर का ही क्या रहेगा, एक क्वेश्चन रहेगा। तो 40 नंबर की जीके और 40 नंबर का agriculture, 110 नंबर की agriculture. और पेपर कितना होगा, 2.5 घंटे का होगा। फॉर्म कब भरेंगे सर, बता देंगे जल्दी ही इस चैनल के माध्यम से। इसके लिए आपको क्या करना है, Apex Agri Classes को सब्सक्राइब करके रखना है और बेल आइकन को दबाना है ताकि ऐसे नए नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और इस वीडियो को पीछे बनाने का एक और क्या था उद्देश्य था कि कि जो बच्चे चाहते हैं कि हम agriculture के सेगमेंट में जाएं तो कितनी वैकेंसी आती है, तो नए बच्चे जो जुड़ रहे हैं जिनको ऐसा लगता है कि agriculture के अंदर वैकेंसियाँ है, स्कोप है, तो बिल्कुल है, इसलिए इस वीडियो को बनाया गया है। ठीक है, तो अब आपके लिए नई जानकारी क्या है कि क्रैश कोर्स स्टार्ट होने वाला है offline mode पर। कहाँ पर होने वाला है? Apex Agri Classes Jodhpur, जो कहाँ पर है, Kuri Bhagtasni के अंदर है, है ना। वहाँ पर आपके JET और CUET का क्या चलेगा, क्रैश कोर्स चलेगा, जिसके अंदर इलेवंथ और ट्वेल्थ में अगर कोई बच्चा agriculture के लिए Foundation करना चाहता है उसके लिए, और कोई बच्चा क्या करना चाहता है, लॉन्ग ईयर करना चाहता है, तो लॉन्ग ईयर का भी अपने पास कोर्स अवेलेबल है, दोनों माध्यम में, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम के अंदर है। और जो आपका 28 मार्च के बाद जब पेपर ख़त्म हो जाएगा बोर्ड का, तो 29 मार्च को क्या होगा आपके 2024 को हम क्या करेंगे, क्रैश कोर्स लगाएंगे। तो तब तक के लिए हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। Thank you.